भूमी विबाद में दविया से बार कर बुरी तरह किया जक्मी डी सम्मंदी भूमी विबाद में बिपक्षी ने दविया से बार कर चाचा भतीजे दोनों को अद्मरा कर दिया मामला मोहनपुर ओपी छेत्र के मालपुर तारणगर का बताया जा रहा है दोनों पक्षियों से पांच लोग घायल बताये जा रहे हैं इस्थानी लोगों की मदद से सभी घायलों को मोहन पुरोपी लाये गया जाहां से सभी घायलों को इलाज के लिए रैफलर अस्पताल रुपॉली बेज दिया गया गयल चभी नाथ मंदल ने बताया कि वह मालपूर विद्याले के बगल में बरसो है सो उमार सुबर अनंतलाल मंदल अपने परिवार के पांच दस सहयोगियों के साथ उनके घर पर धाबा बोल देता है जबरन घर का ठाट काटने लगा जब घर उजारने से रोका तो विपक्षी ने दब्या से बार कर चभीनात उसके भतीजे राजीब और विकाश को बुरी तरह से जपमी कर दिया वहीं दूसरे पक्ष के घायल अनंतलाल मंडल और महेश मंडल ने बताया कि वह अपने पुराने घर का खूटा बदल रहा था अचानक विरोधी 36 मंडल अपने सहयोगियों के साथ उनके घर पर हमला बोल देता है जिससे वह बुरी तरह से घायल हो गया मामले के बाबत मोहनपुर ओपी अध्यक्ष मुकेश कुमार ने बताया कि फिल वक्त आबिदन नहीं मिला है आबिदन मिलते ही दोनों पक्षों पर मामला दर्च कर उचित कानूनी कारेवाही की जाएगी